C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
ऑडियो बुक विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय छह। Dahan Aur Jwala. पृष्ठ चौसठ से पृष्ठ छिहत्तर तक। तो आइए सुनते हैं अध्याय छह, दहन और ज्वाला, पृष्ठ चौसठ। हम घर पर उद्योगों में और वाहनों को चलाने के लिए विभिन्न प्रकार के ईंधनों का उपयोग विविध प्रयोजनों के लिए करते हैं। क्या आप अपने घरों में प्रयुक्त होने वाले कुछ ईंधनों के नाम बता सकते हैं? व्यापार और उद्योगों में उपयोग होने वाले कुछ ईंधनों के नाम बताइए। मोटर गाड़ियाँ चलाने में कौन से ईंधन काम आते हैं? आपकी सूची में सम्मिलित ईंधन होंगे गोबर, लकड़ी, कोयला, काष्ठ कोयला, पेट्रोल, डीजल, संपीड़ित प्राकृतिक गैस, सीएनजी आदि। आप मोमबत्ती के जलने से परिचित हैं। मोमबत्ती के जलने और कोयले जैसे ईंधन के जलने में क्या अंतर है? शायद आपका अनुमान सही था। मोमबत्ती ज्वाला के साथ जलती है जबकि कोयला नहीं। इसी प्रकार आप अनेक ऐसे पदार्थ पाएँगे जो बिना ज्वाला के जलते हैं। आइए जलने के रासायनिक प्रक्रम और इस प्रक्रम में उत्पन्न ज्वाला के प्ररूपों का अध्ययन करें। छह दशमलव एक। दहन क्या है? कक्षा सात में मैग्नीशियम दहन के क्रियाकलाप का स्मरण कीजिए। हमने देखा था कि मैग्नीशियम जलकर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है और ऊष्मा तथा प्रकाश उत्पन्न करता है। चित्र छह दशमलव एक। इसी प्रकार का क्रियाकलाप हम एक काष्ठ कोयले का टुकड़ा लेकर कर सकते हैं। काष्ठ कोयले के टुकड़े को संडासी से पकड़िए और एक मोमबत्ती अथवा बुनसेन बर्नर की ज्वाला के निकट लाइए। आप क्या देखते हैं? हम पाते हैं कि काष्ठ कोयला वायु में जलता है। हम जानते हैं कि काष्ठ कोयला वायु में जलकर कार्बन डाइऑक्साइड, ऊष्मा और प्रकाश देता है। इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र छह दशमलव एक दिखाया गया है। इसमें मैग्नीशियम का दहन होते हुए दिखाया गया है।
रासायनिक प्रक्रम जिसमें पदार्थ ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर ऊष्मा देता है, दहन कहलाता है। जिस पदार्थ का दहन होता है, वो दाह्य कहलाता है। इसे ईंधन भी कहते हैं। ईंधन ठोस, द्रव या गैस हो सकता है। कभी-कभी दहन के समय ज्वाला के रूप में अथवा एक लौ के रूप में प्रकाश भी उत्पन्न होता है। अभी बताई गई अभिक्रियाओं में मैग्नीशियम और काष्ठ कोयला दाह्य पदार्थ हैं। बूझो ने कहा, हमें बताया गया था कि भोजन हमारे शरीर के लिए एक ईंधन है। पृष्ठ पैंसठ। पहेली ने कहा, ठीक ही तो है, हमारे शरीर में भोजन ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर अपघटित होता है और ऊष्मा उत्पन्न होती है। यह हमने कक्षा सात में सीखा था। क्रियाकलाप छह दशमलव एक। स्ट्रॉ, माचिस की तीलियाँ, मिट्टी का तेल, कागज़, लोहे की कीलें, पत्थर के टुकड़े, शीशा आदि कुछ पदार्थ इकट्ठे करिए। अपने शिक्षक की देखरेख में इन पदार्थों को एक-एक कर जलाइए। यदि पदार्थ जलता है तो इसे दाह्य दिखाइए, अन्यथा उसे अदाह्य दिखाइए। सारणी छह दशमलव एक। दाह्य और अदाह्य पदार्थ। इस सारणी में तीन मुख्य शीर्षक हैं, पदार्थ, दाह्य, अदाह्य। पदार्थ के नीचे नाम लिखे गए हैं, लकड़ी, कागज़, लोहे की कीलें, मिट्टी का तेल, पत्थर का टुकड़ा, स्ट्रॉ, काष्ठ कोयला, माचिस की तीलियाँ, कांच। इनके सामने खाली कोष्ठ दिए गए हैं। क्या आप कुछ और पदार्थों के नाम बता सकते हैं जो दाह्य हैं? आप इन्हें सारणी छह दशमलव एक में जोड़ सकते हैं। आइए उन परिस्थितियों का पता लगाएँ जिनमें दहन होता है। क्रियाकलाप छह दशमलव दो। सावधानी। जलती मोमबत्ती को पकड़ते समय सावधानी रखिए। एक जलती मोमबत्ती को मेज के ऊपर रखिए। कांच की चिमनी को मोमबत्ती के ऊपर लकड़ी के दो गुटकों की सहायता से इस प्रकार रखिए कि वायु का चिमनी में प्रवेश होता रहे। चित्र छह दशमलव दो।
दहन के लिए वायु आवश्यक है, इसे प्रदर्शित करने हेतु प्रयोग। ए, बी और सी। चित्र 6.2 ए। देखिए, Jwala को क्या होता है। अब लकड़ी के गुटके हटाकर चिमनी को मेज पर टिका दीजिए। चित्र 6.2 बी। पुनः Jwala को देखिए। अंत में एक कांच की प्लेट चिमनी के ऊपर रख दीजिए। चित्र 6.2 सी। Jwala को पुनः देखिए। तीनों स्थितियों में क्या होता है? क्या Jwala कंपन करती हुई बुझ जाती है? क्या ये कंपन करती है और धुआँ देती है? क्या ये अप्रभावित जलती रहती है? क्या आप दहन प्रक्रम में वायु की भूमिका के बारे में कुछ निष्कर्ष निकाल सकते हैं? हम पाते हैं कि दहन के लिए वायु आवश्यक है। अवस्था ए में मोमबत्ती निर्बाध रूप से जलती है, जबकि वायु चिमनी में नीचे से प्रवेश कर सकती है। अवस्था बी में जब चिमनी में नीचे से वायु प्रवेश नहीं कर पाती तो Jwala में कंपन होता है और धुआँ उत्पन्न होता है। अवस्था सी में Jwala बुझ जाती है क्योंकि उसे वायु उपलब्ध नहीं हो पाती। पृष्ठ छियासठ। बूझो ने कहा, हमने पढ़ा है कि सूर्य अपनी ऊष्मा और प्रकाश स्वयं उत्पन्न करता है। क्या यह भी एक प्रकार का दहन है? इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण सूचना दी गई है। सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश नाभिकीय अभिक्रियाओं द्वारा उत्पन्न होते हैं। आप इस प्रक्रम के बारे में आगे चलकर पढ़ेंगे। क्रियाकलाप 6.3। एक लकड़ी या लकड़ी के कोयले का जलता हुआ टुकड़ा लोहे की प्लेट या तवे पर रखिए। इसे एक कांच के जार अथवा पारदर्शक प्लास्टिक जार से ढक दीजिए। देखिए क्या होता है। क्या कुछ समय के बाद लकड़ी का कोयला जलना बंद हो जाता है? क्या आप सोच सकते हैं कि यह जलना बंद क्यों हो जाता है?
आपने सुना होगा कि जब किसी व्यक्ति के वस्त्र आग पकड़ लेते हैं तो आग बुझाने के लिए व्यक्ति को कंबल से ढक देते हैं। चित्र छह दशमलव तीन। क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों करते हैं? इस पृष्ठ पर चित्र छह दशमलव तीन दिखाया गया है। इस चित्र में कंबल में लिपटा एक व्यक्ति दिखाया गया है जिसके वस्त्रों ने आग पकड़ ली थी। अब अपने कुछ अनुभवों को स्मरण कीजिए। क्या एक माचिस की तीली अपने आप जल उठती है? ये किस प्रकार जलाई जाती है? आपको कागज़ के टुकड़े को जलाने का अनुभव अवश्य होगा। जब जलती हुई माचिस की तीली इसके पास लाते हैं तो क्या ये जल उठता है? क्या आप लकड़ी के एक टुकड़े को जलती माचिस की तीली उसके पास लाकर जला सकते हैं? लकड़ी या कोयले को जलाने के लिए आपको कागज़ अथवा मिट्टी के तेल का उपयोग क्यों करना पड़ता है? क्या आपने जंगल में लगने वाली आग के बारे में सुना है? इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र 6.4 प्रदर्शित किया गया है। ये जंगल की आग का चित्र है। गर्मियों के मौसम में बहुत अधिक गर्मी पड़ने पर कुछ स्थानों पर सूखी घास आग पकड़ लेती है। घास से आग पेड़ों में फैलती है और जल्द ही पूरा जंगल आग की चपेट में आ जाता है। चित्र 6.4 इस प्रकार की आग को बुझाना बहुत कठिन होता है। पृष्ठ सड़सठ। क्या ये अनुभव आपको बताते हैं कि विभिन्न पदार्थ विभिन्न ताप पर आग पकड़ते हैं? वो न्यूनतम ताप जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है, उसका Jwalan-Taap कहलाता है। क्या अब आप बता सकते हैं कि कमरे के ताप पर माचिस की तीली अपने आप आग क्यों नहीं पकड़ लेती? माचिस की तीली माचिस की डिबिया के बगल में रगड़ने पर क्यों जल जाती है? इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में पीले रंग के कोष्ठ में माचिस का रोचक इतिहास बताया गया है। माचिस का इतिहास बहुत पुराना है। पाँच हज़ार से अधिक वर्ष पूर्व प्राचीन मिस्र में गंधक में डुबोए गए चीड़ की लकड़ी के छोटे टुकड़े माचिस की तरह उपयोग किए जाते थे।
आधुनिक निरापद माचिस का विकास लगभग 200 वर्ष पूर्व हुआ था। एंटीमनी ट्राइसल्फाइड, पोटेशियम क्लोरेट और श्वेत फास्फोरस का मिश्रण कुछ गोंद और स्टार्च के साथ मिलाकर उचित लकड़ी से बनी माचिस की तीली के सिरे पर लगाया जाता था। जब इसे किसी खुरदरी सतह से रगड़ा जाता था तो घर्षण की ऊष्मा के कारण श्वेत फास्फोरस प्रज्वलित हो उठता था। इससे माचिस की तीली का दहन प्रारंभ हो जाता था। परंतु श्वेत फास्फोरस माचिस उद्योग में काम करने वालों और माचिस का उपयोग करने वालों दोनों के लिए खतरनाक सिद्ध हुआ। आजकल निरापद माचिस के सिरे पर केवल एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोरेट लगा रहता है। रगड़ने वाली सतह पर चूर्णित कांच और थोड़ा सा लाल फास्फोरस लगाते हैं जो कम खतरनाक होता है। जब माचिस की तीली को खुरदरी सतह पर रगड़ा जाता है तो कुछ लाल फास्फोरस श्वेत फास्फोरस में परिवर्तित हो जाता है। ये तुरंत माचिस की तीली के सिरे पर लगे पोटेशियम क्लोरेट से अभिक्रिया कर पर्याप्त ऊष्मा उत्पन्न कर देता है, जिससे एंटीमनी ट्राइसल्फाइड का दहन प्रारंभ हो जाता है। हमने पाया कि दाह्य पदार्थ तब तक आग नहीं पकड़ सकता या जल नहीं सकता जब तक उसका ताप उसके Jwalan-Taap से कम रहता है। क्या आपने कभी भोजन पकाने वाले तेल को आग पकड़ते देखा है? जब तलने वाला बर्तन लंबे समय तक जलते हुए स्टोव पर रखा रहता है। कमरे के ताप पर मिट्टी का तेल और लकड़ी अपने आप आग नहीं पकड़ते, परंतु यदि मिट्टी के तेल को थोड़ा गर्म कर दें तो वो आग पकड़ लेता है। क्या इसका Jwalan-Taap लकड़ी के Jwalan-Taap से कम है? क्या इसका अर्थ है कि मिट्टी के तेल के रखने में हमें विशेष सावधानी बरतनी होगी? यह क्रियाकलाप प्रदर्शित करता है कि किसी पदार्थ के दहन के लिए उसका ताप उसके Jwalan-Taap तक पहुंचना आवश्यक है। क्रियाकलाप 6.4। सावधानी। जलती हुई मोमबत्ती से सावधानी से काम लीजिए। कागज के दो कप तैयार करिए। इनमें से एक कप में 50 ml जल डालिए। दोनों कपों को अलग-अलग मोमबत्ती द्वारा गर्म करिए। आप क्या देखते हैं?
चित्र छह दशमलव पाँच। इस चित्र में कागज़ के कप में जल गर्म करना दिखाया गया है। इस चित्र में बाईं ओर रखी जलती हुई एक मोमबत्ती के ऊपर कागज़ का एक कप रखा गया है, जिसमें आधा जल भरा हुआ है। इस चित्र में दाईं ओर रखी गई जलती हुई एक मोमबत्ती के ऊपर कागज़ का एक कप जो खाली है रखा हुआ है। कागज़ के खाली कप का क्या होता है? जलयुक्त कागज़ के कप का क्या होता है? क्या इस कप का जल गर्म हो जाता है? पृष्ठ अड़सठ। यदि हम कप को गर्म करना जारी रखें तो हम कागज़ के कप में भी जल को उबाल सकते हैं। क्या आप इस परिघटना का कोई स्पष्टीकरण सोच सकते हैं? कागज़ के कप को दी जाने वाली ऊष्मा चालन द्वारा जल में चली जाती है। अतः जल की उपस्थिति में ताप कागज़ के Jwalan-Taap तक नहीं पहुँच पाता, इसलिए वो जलता नहीं। जिन पदार्थों का Jwalan-Taap बहुत कम होता है और जो Jwala के साथ सरलतापूर्वक आग पकड़ लेते हैं, Jwalansheel Padarth कहलाते हैं। ज्वलनशील पदार्थों के उदाहरण हैं पेट्रोल, अल्कोहल, द्रवित पेट्रोलियम गैस, एलपीजी आदि। क्या आप कुछ और ज्वलनशील पदार्थों की सूची बना सकते हैं? छह दशमलव दो। हम आग पर नियंत्रण कैसे पाते हैं? आपने घरों, दुकानों और कारखानों में आग लगते देखा या सुना होगा। यदि आपने इस प्रकार की कोई दुर्घटना देखी है तो उसका संक्षिप्त विवरण अपनी नोटबुक में लिखिए। ये अनुभव अपनी कक्षा के साथियों के साथ भी बांटिए। अपने क्षेत्र की अग्नि सेवा के टेलीफोन नंबर का पता लगाइए। यदि आपके या आपके पड़ोसी के घर में आग लग जाए तो सबसे पहले अग्निशमन सेवा को सूचित करिए। पहेली ने कहा यह ज़रूरी है कि हम सबको अग्निशमन सेवा के टेलीफोन नंबरों की जानकारी होनी चाहिए। इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र 6.6 दिखाया गया है। इस चित्र में फायरमैन दबाव के साथ जल फेंक कर आग बुझाता दिखाया गया है। क्या आपके शहर या नगर में फायर ब्रिगेड स्टेशन है? जब फायर ब्रिगेड आती है तो वो क्या करती है?
वो आग पर जल डालती है। जल Jwalansheel पदार्थों को ठंडा करता है, जिससे उनका ताप उनके Jwalan-Taap से कम हो जाता है। ऐसा करने से आग का फैलना रुक जाता है। जल वाष्प Jwalansheel Padarth को घेर लेता है, जिससे वायु की आपूर्ति बंद हो जाती है और आग बुझ जाती है। आपने पढ़ा है कि आग उत्पन्न करने के लिए तीन आवश्यकताएँ होती हैं। क्या आप इन आवश्यकताओं की सूची बना सकते हैं? ये आवश्यकताएँ हैं Eendhan, वायु, ऑक्सीजन आपूर्ति हेतु और ऊष्मा, Eendhan का ताप उसके Jwalan-Taap से अधिक करने हेतु। इनमें से एक या अधिक आवश्यकताओं को हटाकर आग को नियंत्रित किया जा सकता है। आग बुझाने वाले का कार्य वायु का प्रवाह काटना या Eendhan का ताप कम करना या दोनों होते हैं। ध्यान दीजिए कि अधिकांश स्थितियों में Eendhan को हटाया नहीं जा सकता। उदाहरण के लिए, यदि किसी भवन में आग लगती है तो संपूर्ण भवन ही Eendhan होता है। पृष्ठ उनहत्तर। इस पृष्ठ पर ऊपर पीले रंग के कोष्ठ में अग्निशामकों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। जल सबसे अधिक प्रचलित Agnishaamak है, परंतु जल तभी कार्य कर पाता है जब लकड़ी और कागज़ जैसी वस्तुओं में आग लगी हो। यदि विद्युत उपकरणों में आग लगी हो तो जल विद्युत का चालन कर सकता है और आग बुझाने वालों को हानि हो सकती है। तेल और पेट्रोल में लगी आग बुझाने हेतु भी जल का उपयोग उचित नहीं होता। क्या आपको याद है कि जल तेल से भारी होता है? अतः ये तेल के नीचे चला जाता है और तेल ऊपर जलता रहता है। विद्युत उपकरण और पेट्रोल जैसे Jwalansheel पदार्थों में लगी आग के लिए कार्बन डाइऑक्साइड CO2 सबसे अच्छा Agnishaamak है। ऑक्सीजन से भारी होने के कारण CO2 आग को एक कंबल की तरह लपेट लेती है। इससे Eendhan और ऑक्सीजन के बीच संपर्क टूट जाता है, अतः आग पर नियंत्रण हो जाता है। CO2 का अतिरिक्त लाभ यह है कि सामान्यतः ये विद्युत उपकरणों को कोई हानि नहीं पहुंचाती। हमें कार्बन डाइऑक्साइड की आपूर्ति कहाँ से मिलती है? उच्च दाब पर यह द्रव के रूप में सिलेंडरों में भरी जा सकती है। एलपीजी किस रूप में सिलेंडरों में रखी जाती है?
सिलेंडर से छोड़े जाने पर CO2 बहुत अधिक फैलती है और ठंडी हो जाती है। अतः ये न केवल आग को चारों ओर से घेर लेती है, बल्कि ईंधन के ताप को भी नीचे ले आती है। इसीलिए यह अति उत्तम Agnishaamak है। CO2 प्राप्त करने का एक दूसरा तरीका सोडियम बाइकार्बोनेट, यानी बेकिंग सोडा या पोटेशियम बाइकार्बोनेट जैसे रसायनों के पाउडर का भारी मात्रा में छिड़काव है। आग के निकट इन पदार्थों से बहुत सी कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है जो आग बुझा देती है। इस पृष्ठ पर पीले रंग के कोष्ठ में चित्र 6.7 दिखाया गया है। चित्र 6.7 इस चित्र में Agnishaamak यंत्र दिखाए गए हैं। 6.3 दहन के प्रकार। एक जलती हुई माचिस की तीली अथवा गैस लाइटर को रसोई में गैस स्टोव के निकट लाइए। सावधानी, स्वयं गैस स्टोव का प्रयोग न कीजिए, अपने माता-पिता को सहायता के लिए कहिए। गैस स्टोव की घुंडी यानी नॉब को घुमाकर गैस चालू कर दीजिए। आप क्या देखते हैं? हम पाते हैं कि गैस तेजी से जलने लगती है तथा ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न करती है। इस प्रकार का दहन तीव्र दहन कहलाता है। फास्फोरस जैसे कुछ पदार्थ हैं जो कमरे के ताप पर वायु में जल उठते हैं। इस प्रकार का दहन जिसमें पदार्थ बिना किसी प्रत्यक्ष कारण के अचानक लपटों के साथ जल उठता है, स्वतः दहन कहलाता है। कोयले की खानों में कोयले की धूल के स्वतः दहन से कई बार खतरनाक अग्निकांड हो चुके हैं। जंगल के स्वतः अग्निकांड कभी अधिक गर्मी के कारण होते हैं, कभी आकाश से बिजली गिरने से होते हैं, परंतु जंगल में आग अधिकतर मनुष्य की लापरवाही से लगती है। जंगल में यदि आप पिकनिक अथवा शिविर में जाते हैं और कैंप फायर का आयोजन करते हैं तो स्थान छोड़ने से पूर्व आग को पूर्णतया बुझाना अवश्य याद रखिए। पृष्ठ सत्तर। हम त्योहारों पर अक्सर आतिशबाजी करते हैं। जब पटाखे को जलाते हैं तो एक आकस्मिक अभिक्रिया होने से ऊष्मा, प्रकाश और ध्वनि पैदा होती है। अभिक्रिया में बनी गैस बड़ी मात्रा में निकलती है। इस प्रकार की अभिक्रिया Visphot कहलाती है। पटाखे पर दाब डालने पर भी Visphot हो सकता है। छह दशमलव चार। Jwala.
एलपीजी ज्वाला का प्रेक्षण करिए। क्या आप ज्वाला का रंग बता सकते हैं? एक मोमबत्ती की ज्वाला का रंग कैसा होता है? कक्षा सात के मैग्नीशियम रिबन को जलाने के अपने अनुभव को याद करिए। यदि आपको सारणी 6.2 की शेष वस्तुओं को जलाने का अनुभव नहीं है तो आप उन्हें अब कर सकते हैं। अपने प्रेक्षण रिकॉर्ड करिए और सारणी में लिखिए कि पदार्थ ज्वाला देता है या नहीं। इस पृष्ठ पर चित्र 6.8 दिखाया गया है। इसमें मोमबत्ती और रसोई घर के स्टोव की ज्वालाओं के रंग को दिखाया गया है। इस पृष्ठ पर चित्र 6.9 दिखाया गया है। इस चित्र में मिट्टी के तेल के लैंप, मोमबत्ती और बुनसेन बर्नर की ज्वालाओं के अंतर को दिखाया गया है। इस पृष्ठ पर नीचे सारणी 6.2 प्रदर्शित की गई है। दहन पर ज्वाला देने वाले पदार्थ। इसके मुख्य शीर्षक हैं क्रम संख्या, पदार्थ, ज्वाला देता है, ज्वाला नहीं देता। क्रम संख्या एक, मोमबत्ती। क्रम संख्या दो, मैग्नीशियम। क्रम संख्या तीन, कपूर। क्रम संख्या चार, मिट्टी के तेल वाला स्टोव। क्रम संख्या पाँच, लकड़ी का कोयला। इन सभी के सामने ज्वाला देता है या ज्वाला नहीं देता, शीर्षक के अंतर्गत खाली बक्से दर्शाए गए हैं। 6.5 ज्वाला की संरचना। क्रियाकलाप 6.5 एक मोमबत्ती जलाइए, सावधानी बरतिए। एक कांच की चार से पाँच सेंटीमीटर पतली नली को संडासी द्वारा पकड़िए और उसका एक सिरा मोमबत्ती की अकंपित ज्वाला के अदीप्त क्षेत्र यानी जोन में प्रवेश करा दीजिए। चित्र 6.10। कांच की नली के दूसरे सिरे के निकट एक जलती हुई माचिस की तीली लाइए। क्या वहाँ कुछ समय पश्चात ज्वाला उत्पन्न होती है? यदि ऐसा है तो वो क्या है जो ज्वाला उत्पन्न करता है? ध्यान दीजिए कि गर्म बत्ती के पास का मोम जल्द पिघल जाता है।
पृष्ठ इकहत्तर, चित्र छह दशमलव एक शून्य। दहन के समय जो पदार्थ वाष्पित होते हैं, वे ज्वाला का निर्माण करते हैं। उदाहरण के लिए मिट्टी का तेल और पिघली हुई मोमबत्ती के साथ साथ ऊपर उठते हैं और दहन के समय वाष्पित होकर ज्वाला का निर्माण करते हैं। इसके विपरीत लकड़ी का कोयला वाष्पित नहीं होता और कोई ज्वाला नहीं देता। क्रियाकलाप 6.5 में क्या कांच की नली से बाहर निकलने वाला मोम का वाष्प क्या ज्वाला उत्पन्न होने का कारण हो सकता है? जब मोमबत्ती की ज्वाला स्थिर हो तो ज्वाला के दीप्त क्षेत्र में एक स्वच्छ कांच की प्लेट या स्लाइड प्रविष्ट करिए। आकृति 6.11। उसे संडासी से लगभग 10 सेकंड तक पकड़े रखिए, फिर उसे हटा लीजिए। आप क्या देखते हैं? इस पृष्ठ पर चित्र 6.11 दर्शाया गया है। कांच की प्लेट या स्लाइड पर एक गोल काला वलय बन गया है। ये ज्वाला के दीप्त क्षेत्र में उपस्थित बिना जले कार्बन कणों के जमाव को दर्शाता है। एक पतले लंबे तांबे के तार को लगभग 30 सेकंड तक ज्वाला के अदीप्त क्षेत्र में पकड़कर रखिए। आकृति 6.12। इस पृष्ठ के बीच में चित्र 6.12 दिखाया गया है। ध्यान दीजिए कि तार का भाग जो ज्वाला के कुछ ही बाहर है, रक्त तप्त हो जाता है। क्या यह दर्शाता है कि ज्वाला के अदीप्त क्षेत्र का ताप बहुत अधिक है? वास्तव में ज्वाला का यह भाग सबसे अधिक गर्म होता है। चित्र 6.13। इस चित्र में मोमबत्ती की ज्वाला के विभिन्न क्षेत्रों को दिखाया गया है। ध्यान से देखिए, सबसे गर्म भाग, कम गर्म, सबसे कम गर्म, पूर्ण दहन का बाह्य क्षेत्र नीला, आंशिक दहन वाला मध्य भाग पीला, बिना जली मोमबत्ती का सबसे आंतरिक क्षेत्र काला। सोने और चांदी को पिघलाने के लिए सुनार धातु की फूकनी से ज्वाला के सबसे बाहरी भाग को उस पर फूंकते हैं। चित्र 6.14। वे ज्वाला के सबसे बाहरी भाग का उपयोग क्यों करते हैं?
पृष्ठ बहत्तर, चित्र छह दशमलव एक चार। इस चित्र में धातु की फूंकनी से फूंकता हुआ सुनार दिखाया गया है। छह दशमलव छह, ईंधन क्या है? याद करिए कि घरेलू और औद्योगिक उपयोगों से संबंधित ऊष्मा ऊर्जा के प्रमुख स्रोत लकड़ी, काष्ठ कोयला, पेट्रोल, मिट्टी का तेल आदि हैं। ये पदार्थ ईंधन कहलाते हैं। अच्छा ईंधन वो है जो सहज उपलब्ध हो जाता है। यह सस्ता होता है और वायु में सामान्य दर से सुगमतापूर्वक जलता है। यह अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करता है। ये जलने के उपरांत कोई अवांछनीय पदार्थ नहीं छोड़ता। संभवतः ऐसा कोई भी ईंधन नहीं है जिसे एक Aadarsh Eendhan माना जा सके। हमें ऐसा ईंधन ढूंढना चाहिए जो किसी विशिष्ट उपयोग की अधिकांश आवश्यकताएं पूरी करता हो। ईंधन के मूल्यों में भिन्नता होती है। कुछ ईंधन अन्य ईंधनों की अपेक्षा सस्ते होते हैं। जिन ईंधनों से आप परिचित हैं, उनकी सूची बनाइए। सारणी 6.3 की भांति इन्हें ठोस, द्रव और गैसीय ईंधनों में वर्गीकृत करिए। 6.7 Eendhan Dakshta. यदि आपसे कहा जाए कि गोबर के उपले, कोयला और एलपीजी को जलाकर पानी की एक निश्चित मात्रा को उबालें तो आप कौन से ईंधन को चुनेंगे? इसका कारण बताइए। आप अपने माता-पिता की मदद ले सकते हैं। क्या ये ईंधन बराबर मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करते हैं? किसी ईंधन के एक किलोग्राम के पूर्ण दहन से प्राप्त ऊष्मा ऊर्जा की मात्रा उसका Ooshmiya Maan कहलाती है। ईंधन के Ooshmiya Maan को किलोजूल प्रति किलोग्राम यानी केजे पर केजी मात्रक द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। कुछ ईंधनों के Ooshmiya Maan सारणी 6.4 में दिए गए हैं। इस पृष्ठ पे सबसे नीचे सारणी 6.3 प्रदर्शित की गई है। ईंधनों के प्ररूप। इस सारणी में मुख्य रूप से चार शीर्षक हैं। क्रम संख्या, ठोस ईंधन, द्रव ईंधन, गैसीय ईंधन। क्रम संख्या एक, ठोस ईंधन, कोयला, द्रव ईंधन, मिट्टी का तेल, गैसीय ईंधन, प्राकृतिक गैस।
इसी क्रम में इस सारणी में क्रम संख्या दो और तीन लिखे गए हैं और उनके सामने के कोष्ठ खाली हैं। पृष्ठ तिहत्तर। सारणी छह दशमलव चार। विभिन्न ईंधनों के Ooshmiya Maan. इस सारणी में दो मुख्य शीर्षक हैं, ईंधन और Ooshmiya Maan. केजे पर केजी, ईंधन गोबर के उपले, Ooshmiya Maan केजे पर केजी छह हज़ार से आठ हज़ार। लकड़ी सत्रह हज़ार से बाईस हज़ार। कोयला पच्चीस हज़ार से तैंतीस हज़ार। पेट्रोल पैंतालीस हज़ार। मिट्टी का तेल पैंतालीस हज़ार। डीजल पैंतालीस हज़ार केजे पर केजी। मीथेन पचास हज़ार। सीएनजी पचास हज़ार। एलपीजी पचपन हज़ार। जैव गैस पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार। हाइड्रोजन एक लाख पचास हज़ार। ईंधन के दहन से हानिकारक उत्पाद प्राप्त होते हैं। ईंधन का बढ़ता हुआ उपभोग पर्यावरण पर हानिकारक प्रभाव डालता है। एक, लकड़ी, कोयले और पेट्रोल जैसे कार्बन ईंधन बिना जले कार्बन कण छोड़ते हैं। ये सूक्ष्म कण खतरनाक प्रदूषक होते हैं, जो दमा जैसे श्वास रोग उत्पन्न करते हैं। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण सूचना दी गई है। सदियों से लकड़ी का उपयोग घरेलू तथा औद्योगिक ईंधन के रूप में हो रहा था, परंतु अब इसका स्थान कोयले और एलपीजी जैसे ईंधनों ने ले लिया है। अभी भी हमारे देश के बहुत से ग्रामीण क्षेत्रों में ईंधन के रूप में लकड़ी का उपयोग हो रहा है, क्योंकि ये आसानी से उपलब्ध और सस्ती है। परंतु लकड़ी को जलाने से बड़ी मात्रा में धुआँ उत्पन्न होता है, जो मनुष्यों के लिए हानिकारक है और श्वसन कष्ट उत्पन्न करता है। साथ ही वृक्ष हमें बहुत सी उपयोगी वस्तुएँ उपलब्ध कराते हैं, जो ईंधन के रूप में लकड़ी का उपयोग करने पर हमें प्राप्त नहीं हो पाती। इसके अतिरिक्त वृक्षों की कटाई Vanonmulan का कारण बनती है, जो पर्यावरण के लिए हानिप्रद है, जैसा कि आपने कक्षा सात में पढ़ा है।
दो, इन ईंधनों का अपूर्ण दहन कार्बन मोनोऑक्साइड गैस देता है। ये अत्यंत विषैली गैस है। बंद कमरे में कोयला जलाना खतरनाक होता है। उत्पन्न कार्बन मोनोऑक्साइड गैस से कमरे में सो रहे व्यक्तियों की मृत्यु भी हो सकती है। बूझो ने कहा, ओ, इसीलिए हमें सलाह दी जाती है कि उस कमरे में कभी ना सोएँ जिसमें जलते या सुलगते कोयले की आग हो। तीन, अधिकांश ईंधनों के दहन से पर्यावरण में कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। वायु में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की अधिक मात्रा संभवतः Vishw Ooshnan यानी ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनती है। इस पृष्ठ पर बीच में पीले रंग के बक्से में Vishw Ooshnan के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। पृथ्वी के वातावरण के तापमान में वृद्धि Vishw Ooshnan कहलाती है। अन्य बातों के साथ-साथ इससे हिमनद पिघलने लगते हैं, जिससे समुद्र में जल स्तर बढ़ जाता है और तटीय क्षेत्र बाढ़ग्रस्त हो जाते हैं। ऐसा भी संभव है कि निचले स्तर वाले तटीय क्षेत्र स्थायी रूप से जलमग्न हो जाएँ। चार, कोयले और डीजल के दहन से सल्फर डाइऑक्साइड गैस निकलती है। ये अत्यंत दमघोंटू और संक्षारक गैस है। इसके अतिरिक्त पेट्रोल इंजन नाइट्रोजन के गैसीय ऑक्साइड छोड़ते हैं। सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड वर्षा जल में घुल जाते हैं तथा अम्ल बनाते हैं। ऐसी वर्षा Aml Varsha कहलाती है, जो फसलों, भवनों और मृदा के लिए बहुत हानिकारक होती है। इसके विषय में आप कक्षा सात में पहले ही पढ़ चुके हैं। मोटर वाहनों में ईंधन के रूप में डीजल और पेट्रोल का स्थान अब सीएनजी यानी संपीड़ित प्राकृतिक गैस ले रही है, क्योंकि सीएनजी सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइडों का उत्पादन अल्प मात्रा में करती है। सीएनजी एक अधिक स्वच्छ ईंधन है। पृष्ठ चौहत्तर। प्रमुख शब्द Aml Varsha, Ooshmiya Maan, दहन, Visphot, Vanonmulan, Jwala, Agnishaamak, Eendhan, Eendhan Dakshta, Vishw Ooshnan, Aadarsh Eendhan, Jwalan-Taap, Jwalansheel Padarth.
आपने क्या सीखा? जो पदार्थ वायु में जलते हैं, दाह्य कहलाते हैं। दहन के लिए ऑक्सीजन वायु में आवश्यक है। दहन के प्रक्रम में ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न होते हैं। Jwalan-Taap वो निम्नतम ताप है जिस पर दाह्य पदार्थ आग पकड़ लेता है। Jwalansheel पदार्थों का Jwalan-Taap बहुत कम होता है। आग उत्पन्न करने हेतु आवश्यकताओं में से एक या अधिक को हटाकर आग पर नियंत्रण पाया जा सकता है। आग पर नियंत्रण पाने हेतु सामान्यतः जल का प्रयोग किया जाता है। विद्युत उपकरणों और तेलों में लगी आग को नियंत्रित करने के लिए जल का उपयोग नहीं किया जाता। दहन विभिन्न प्रकार के हैं, जैसे तीव्र दहन, स्वतः दहन, Visphot आदि। Jwala के तीन भिन्न क्षेत्र होते हैं, अदीप्त क्षेत्र, दीप्त क्षेत्र और ज्योतिहीन क्षेत्र। Aadarsh Eendhan सस्ता, आसानी से उपलब्ध, आसानी से जलने वाला और आसानी से वहन योग्य होता है। इसका Ooshmiya Maan उच्च होता है। ये ऐसी गैसें या अवशेष नहीं छोड़ता जो पर्यावरण को प्रदूषित करते हों। ईंधनों की दक्षता और मूल्य परस्पर भिन्न हो सकते हैं। Eendhan Dakshta को Ooshmiya Maan द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, जिसका मात्रक किलोजूल प्रति किलोग्राम होता है। वायु में बिना जले कार्बन कण खतरनाक प्रदूषक होते हैं और श्वसन कष्टों को उत्पन्न करते हैं। ईंधन के अपूर्ण दहन से विषैली कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बनती है। वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ी हुई मात्रा को Vishw Ooshnan का कारण बताया जाता है। कोयले, डीजल और पेट्रोल के दहन से उत्पन्न सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड Aml Varsha उत्पन्न करते हैं, जो फसलों, भवनों और मृदा के लिए हानिकारक होती है। पृष्ठ पचहत्तर। अभ्यास एक। दहन की परिस्थितियों की सूची बनाइए। दो। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क। लकड़ी और कोयला जलने से वायु का रिक्त स्थान होता है। ख। घरों में काम आने वाला एक द्रव ईंधन रिक्त स्थान है। ग। जलना प्रारंभ होने से पहले ईंधन को उसके रिक्त स्थान तक गर्म करना आवश्यक है।
घ, तेल द्वारा उत्पन्न आग को रिक्त स्थान द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता। तीन, समझाइए कि मोटर वाहनों में सीएनजी के उपयोग से हमारे शहरों का प्रदूषण किस प्रकार कम हुआ है। चार, ईंधन के रूप से एलपीजी और लकड़ी की तुलना कीजिए। पाँच, कारण बताइए। क, विद्युत उपकरण से संबद्ध आग पर नियंत्रण पाने हेतु जल का उपयोग नहीं किया जाता। ख, एलपीजी लकड़ी से अच्छा घरेलू ईंधन है। ग, कागज़ स्वयं सरलता से आग पकड़ लेता है, जबकि एल्यूमीनियम पाइप के चारों ओर लपेटा गया कागज़ का टुकड़ा आग नहीं पकड़ता। छह, मोमबत्ती की ज्वाला का चिन्हित चित्र बनाइए। सात, ईंधन के Ooshmiya Maan को किस मात्रक द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? आठ, समझाइए कि CO2 किस प्रकार आग को नियंत्रित करती है। नौ, हरी पत्तियों के ढेर को जलाना कठिन होता है, परंतु सूखी पत्तियों में आग आसानी से लग जाती है। समझाइए। दस, सोने और चांदी को पिघलाने के लिए स्वर्णकार ज्वाला के किस क्षेत्र का उपयोग करते हैं और क्यों? ग्यारह है। एक प्रयोग में चार दशमलव पाँच किलोग्राम ईंधन का पूर्णतया दहन किया गया। उत्पन्न ऊष्मा का माप एक लाख अस्सी हज़ार केजे था। ईंधन का Ooshmiya Maan परिकलित कीजिए। बारह क्या जंग लगने के प्रक्रम को दहन कहा जा सकता है? विवेचना कीजिए। तेरह आबिदा और रमेश ने एक प्रयोग किया, जिसमें बीकर में रखे जल को गर्म किया गया। आबिदा ने बीकर को मोमबत्ती ज्वाला के पीले भाग के पास रखा। रमेश ने बीकर को ज्वाला के सबसे बाहरी भाग के पास रखा। किसका पानी कम समय में गर्म हो जाएगा। पृष्ठ छिहत्तर। विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, अपनी कॉलोनी में विभिन्न ईंधनों की उपलब्धता का सर्वेक्षण करिए। उनके मूल्य प्रति किलोग्राम का पता लगाइए और एक सारणीबद्ध चार्ट बनाइए जो दर्शाता हो कि प्रति रुपया आप प्रत्येक ईंधन के कितने किलोग्राम प्राप्त कर सकते हैं। दो, अपने विद्यालय, निकटवर्ती दुकानों और कारखानों में उपलब्ध Agnishaamak यंत्रों की संख्या, प्रकार और स्थितियों का पता लगाइए।
इन स्थानों में आग से निपटने की तैयारी संबंधित एक संक्षिप्त रिपोर्ट लिखिए। तीन, अपने क्षेत्र के सौ घरों का सर्वेक्षण करिए। ईंधन के रूप में एलपीजी, मिट्टी का तेल, लकड़ी और गोबर के उपले उपयोग में लाने वाले घरों का प्रतिशत ज्ञात करिए। चार, उन लोगों से बातचीत करिए जो घरों में एलपीजी का उपयोग करते हैं। पता लगाइए कि वे एलपीजी इस्तेमाल करने में क्या सावधानियाँ बरतते हैं। पाँच, Agnishaamak यंत्र का एक मॉडल बनाइए। बेकिंग सोडे से भरी एक छोटी प्याली की तली पर एक छोटी मोमबत्ती, एक कुछ लंबी मोमबत्ती रखिए। दोनों मोमबत्तियाँ जला दीजिए। अब बेकिंग सोडे से भरी प्लेट में सिरका डालिए। ध्यान रखिए कि मोमबत्तियों पर सिरका नहीं गिरे। झाग उत्पन्न करने वाली अभिक्रिया को देखिए। मोमबत्तियों को क्या होता है? क्यों? किस क्रम में? चित्र छह दशमलव एक पाँच। इस चित्र में एक प्याली की तली पर दो जलती हुई मोमबत्तियाँ दिखाई गई हैं और उनके चारों ओर बेकिंग सोडा और सिरका डाला गया है। अधिक जानकारी के लिए इन वेबसाइटों को देखिए। www.newton.dep.anl.gov slash ask asci slash chem03 slash chem03767 dot htm http colon slash slash en dot wikipedia dot org slash wiki slash combustion. इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय छह यहाँ समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग अमित कुमार, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.